हेलो, सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। आशा करता हूँ सब अच्छे हो, तैयारी अच्छे से चल रही होगी। मैं Rohit Kumar UC LIVE channel से आपके लिए नेक्स्ट क्लास लेके आया हूँ, जो हमने एक नई सीरीज़ स्टार्ट की हुई है। इसमें हम SSC CGL के जितने भी प्रीवियस ईयर पर आए हुए हैं, जो जनरल स्टडी या general science कोई भी जो हम यहाँ पे कर रहे हैं, तो उम्मीद करता हूँ कि आपने पहली पुरानी वीडियो देख ली होंगी। अगर नहीं देखी है तो पहले वो वीडियो देखें ताकि आपको आइडिया हो जाए कि हम हमने क्या सीरीज़ स्टार्ट की हुई। और ये जो सीरीज़ है ये आपके आने वाले एग्ज़ामों में काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगी, तो आप हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू। तो आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे ये रहा। कहा गया है क्वेश्चन में, देखिए कहा गया है कि इसमें से कौन से SI unit रहते हैं किसके अमाउंट ऑफ substance. तो जो हमारे पास अमाउंट ऑफ substance होता है उसके जो SI unit होते हैं वो हमारे पास क्या होते हैं, वो होते हैं जो हमारे पास मीटर होते हैं, ये जो यूनिट होते हैं ये किसके होते हैं, लंबाई के होते हैं, मतलब लेंथ के होते हैं, SI unit ही होते हैं। जो हमारे पास कैल्विन होते हैं ये SI unit होते हैं किसके, टेम्परेचर। और जो कैंडला होते हैं ये हमारे पास जो चमक होती है that is the luminous intensity, तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी उसके जो यूनिट होते हैं वो क्या, कैंडला। ये सारी की सारी हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज़ हैं, सात फंडामेंटल क्वांटिटीज़ होती और दो जो है हमारे पास सप्लीमेंट्री क्वांटिटी है। ये मैंने आपको जो फिजिक्स सेक्शन पढ़ाई है general science में वो सब मैंने आपको कवर करवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि Kamaicha एक झुका हुआ लुटेरा इसे मंगनियार द्वारा बजाया जाता है, तो ये कहाँ पे बजाया जाता है, जो पश्चिमी राजस्थान है। ठीक है, ये एक प्रकार की वीणा होती है। क्या होती है जी, ये वीणा होती है जिसे ये जो समुदाय है इनके द्वारा इसको बजाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास अंत खेड़ा जो एक हमारे पास आर्कियोलॉजिकल साइट है वो कहाँ पे है, तो वो है उत्तर प्रदेश। ठीक है जी, जो हमारे पास ये जो हमारे पास साइट है आर्कियोलॉजिकल, तो पूरी जगह का नाम बोलूँ तो है तो ये उत्तर प्रदेश में ही, और वो कहाँ पे, आटा, आटा नामक जो जगह है वहाँ पे है ये। और जो अलम, जो हमारे पास अलम, अलमगिरी जो आलमगिरी, आलम, आलमगिरीपुरी जो है, जो सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्राचीन स्थल है, तो वो जो है वो भी वेस्ट यूपी में ही है। कहाँ पे है वो? वेस्ट यूपी, पश्चिमी जो हमारे पास उत्तर प्रदेश है वहाँ पे है। और ये जो हमारे पास सभ्यता है जो आलम, आलमगिरीपुर जो हमारे पास सिंधु घाटी सभ्यता है, तो ये किस नदी के किनारे है? जो यमुना नदी है उसके किनारे है। यमुना की एक सहायक नदी है, यमुना की एक ट्रिब्यूटरी है जो सहायक नदी है जिसका नाम है हिंड, हिंडन। ठीक है जी, हिंडन जो नदी है उसके किनारे जो ये वाली जो साइट है, ठीक है, वो स्थित है। जो हमारे पास किस नदी के किनारे स्थित है, जो जिस किसकी सहायक नदी है, यमुना की सहायक नदी है हिंडन, और उसी के जो किनारे है जो हमारे पास सिंधु घाटी सभ्यता है, ठीक है, आलमगिरीपुर में। और जो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो पुरातत्व जो हमारे पास विभाग था, इसको ये सबसे पुराना विभाग है और इसको बस, आ, आ, स्थापित किया गया था 1861 में। जो हमारे पास अलेक्जेंडर, जो अलेक्जेंडर, आ, हमारे पास किंगम, किनिंगम जो थे उनके द्वारा इसको स्थापित किया गया था और ये पहले इसके, आ, जनरल थे। क्लियर है जी, जो पहले इसके सेक्रेटरी थे वो भी यही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है हमारे पास 1877 में जो जनता पार्टी आई थी, जो president of the Janata Party which is formed with the collaboration government at the centre with the Morarji Desai as the prime minister. Prime minister किसे बनाया गया था? तो प्राइम मिनिस्टर कौन थे? चंद्रशेखर। ठीक है जी, चंद्रशेखर को क्या बनाया गया था प्राइम मिनिस्टर? 1977 में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार आई थी। कौन सी सरकार आई थी? गैर कांग्रेसी सरकार आई थी। पहले कांग्रेस की सरकार रहती थी, तो एक गठबंधन से सरकार बनाई गई थी और मोरारजी देसाई को प्रधानमंत्री के रूप में केंद्र, केंद्र में सरकार बनाई थी। किसने बनाई थी? मोरारजी देसाई ने बनाई थी। और ये जो गठबंधन हुआ था, जो जनता पार्टी के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो जनता पार्टी के उस टाइम जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? चंद्रशेखर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पेपर में ये आर एफ ओ जो ह-, आ, हमारा पेपर आता है उसमें भी ये क्वेश्चन आ चुका है कि पहली बार जो गैर कांग्रेसी सरकार आई थी कब आई थी? 1777 में आई थी। और जो उसके प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? तो उनके जो प्रधानमंत्री थे वो थे मोरारजी देसाई। और जब उन्होंने गठबंधन से जो सरकार बनाई थी भारतीय जनता पार्टी के साथ, तो उसके जो अध्यक्ष थे वो थे चंद्रशेखर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि 21 जन, जनवरी 2021 तक भारत कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव कौन थे? तो वो कौन थे? डी राजा। ठीक है, जो हमारे पास सीपीआई है, ठीक है, सीपीआई जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, इसकी, इसको कब बनाया गया था? तो इसकी स्थापना की गई थी 25 दिसंबर 1925 को। ये भारत की सबसे पुरानी जो है पार्टी है, ठीक है, ओल्डेस्ट पार्टी है भारत की। और इसके जो पहले जो डायरेक्टर जनरल सेक्रेटरी थे, पहले इसके महासचिव थे, के जो पहले इसके महासचिव थे उनका नाम क्या था? सी बी सी बी घाटे। सी बी घाटे क्या थे? पहले इसके फर्स्ट महासचिव, क्लियर है जी। और 2021 में कौन थे? डी राजा थे, ठीक है। और 2000 जो पहली इसकी जो वुमेन मेंबर बनी थी, ठीक है, जो हमारे पास become the first women member of the CP, तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, ठीक है, उनका जो वो कब बनाई गई थी? इन 2005 में। कब? 2005 में बनाई गई थी। और जो इनके फॉर्मल, जो फॉर्मल इस पार्टी के जो फॉर्मल महासचिव थे उनका नाम क्या था? सूर्या बर्मन, सूर्या बर्मन, सूर्या बर्मन सुधाकर, सूर्या बर्मन सुधाकर, सूर्या बर्मन जो सुधाकर रेड्डी, वो इसके पुराने क्या थे? महासचिव थे इसके, तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया थी। और इसकी स्थापना कब की गई थी? 25 दिसंबर 1925। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सबसे पुरानी जो हमारे पास कोई भारत में जो पार्टी है वो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास which of the following sport you associated the term of the 16 yard hit. 16 yard hit जो एक शब्द किस खेल को जोड़ता है, तो वो फील्ड, जो फील्ड हॉकी है उसके साथ ये जो शब्द है वो संबंध रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि किस तत्व के परमाणु हाइड्रोजन से संयोग करके जल देते हैं, तो आपको पता है ऑक्सीजन। हाइड्रोजन जो हमारे पास पानी का जो फॉर्मूला होता है, जो सूत्र होता है, ठीक है, जो वो होता है एच टू। तो पानी के साथ हाइड्रोजन जुड़ता है, पानी हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन जुड़ती है तो हमें क्या मिलता है? पानी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो अर्जुन अवार्ड जो खेलों, जो खेलों में दिए जाते हैं किस मिनिस्ट्री के द्वारा दिए जाते हैं? Ministry of the youth affairs and sport. Recognise the और recognize the outstanding achievement in the sports and the games. It was the instituted in. तो जो हमारे पास ये अच्छी उत्कृष्ट उपलब्धि को मान्यता देने के लिए युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा ये दिए जाते हैं। तो इसको सबसे पहले कब दिया, दिया गया था? तो कब दिया गया था? 1961। तो अर्जुन अवार्ड जो है वो सबसे पहले कब दिए गए थे? 1961 में। और ये छः लोगों को दिए गए। कितने लोगों को दिए गए थे? 6 लोगों को दिए गए थे, ठीक है। जब पहली बार दिए गए थे उन्नीस सौ, उन्नीस सौ इकसठ में। और जो इन जो पहली बार जिसको अर्जुना अवार्ड दिया गया था उनका नाम क्या था? उनका नाम था कृष्णा दास। क्या नाम था उनका? कृष्णा दास। क्या और ये जो खिलाड़ी थे ये किसके थे? आर्ची, जो तीर अंदाजी होती है, जो तीर अंदाजी होती है, जो तीर अंदाज तीर अंदाजी करते हैं उसके प्लेयर थे। और इनको सबसे पहले 1961 में यह अवार्ड दिया गया था। कौन सा? अर्जुना अवार्ड। और जो पहली वुमेन थी, जो पहली महिला थी जिसको अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था, तो उनका जो उनका क्या नाम था? उनका नाम था मीना शाह। मीना शाह। क्या और ये किसकी प्लेयर थी? बैडमिंटन प्लेयर थी, बैडमिंटन। क्या बैडमिंटन की प्लेयर थी कौन? तो मीना शाह था, शाह थी, जिनको पहली बार जो अवार्ड दिया गया था, अर्जुना अवार्ड दिया गया था, पहली महिला थी। और ये कब दिया गया था? 1960। ठीक है, भारत की पहली महिला थी जिन्हें अर्जुना अवार्ड दिया गया था और उनका नाम था मीना शाह। और वो किस प्लेयर, किस खेल से संबंध रखती थी? बैडमिंटन से संबंध रखती थी। और 1962 में उन्हें यह अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि हमारे पास एक कोलकाता में पोर्ट ऑफ ट्रस्ट है, उसका नाम चेंज कर दिया गया है। क्या बदल कर उसका नाम रख दिया गया है? श्याम प्रसाद मुखर्जी ट्रस्ट। ठीक है, एक कोलकाता जो पोर्ट था उसका जो नाम अब बदल दिया गया है और अब उस किस नाम से जाना जाता है, उसे बोला जाता है श्यामा प्रसाद मुखर्जी ट्रस्ट के नाम से उसे जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ बांग्लादेश अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो किसके साथ वो अपनी सीमा नहीं लगाता है? तो नागालैंड के साथ उसकी सीमा नहीं लगती है। बाकी सभी के सभी जो हमारे पास नॉर्थ ईस्ट स्टेटें हैं, मेघालय हो गया, असम हो गया, त्रिपुरा हो गया, इन सभी के साथ जो है वो बांग्लादेश अपनी बॉर्डर शेयर करता है और नागालैंड के साथ उसका कोई भी बॉर्डर टच नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो एक बुक लिखी गई थी, वो बुक का नाम क्या था? Man in white a book of a cricket. तो वो जो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई थी? मुकुल केसवानी के द्वारा। के द्वारा मुकुल केसवानी थे, उनके द्वारा एक बुक लिखी गई थी और उस बुक का नाम क्या था? Man in white a book of cricket. Next question देखते हैं। कहा गया है कि हमारे पास जो रूल, ठीक है, जो rule rule made of the were written down in Vinaya Patrika, ठीक है, जो एक रूल रूल लिखे गए हैं, रूलों की बुक है, उसका नाम है बिना विनय पटिका पटिक, ठीक है, जो हमारे पास पटिक है, जो विनय पटिक नाम की पुस्तक है जिसमें रूलों नियमों के बारे में लिखा गया है, तो वो किसकी बुक है? तो जो बुद्धिस्ट संघ है, संघा है उनकी बुक है जिसमें उनके रूल्स के बारे में बताया गया है, ठीक है जी, इम्पोर्टेंट है। जो वैष्णव धर्म है, वैष्णव जो है ये हमारे पास धर्म, इसमें जो है विष्णु भगवान की पूजा की जाती है और ये साउथ इंडिया जो हमारे पास दक्षिण भारत है वहाँ पे वैष्णव धर्म अपनाया जाता है। और जो वैष्णव धर्म, धर्म में जो वैष्णव संत होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, तो उन्हें कहा जाता है अलवरा, अलवर्स, क्या कहा जाता है उन्हें, अलवर्स। और जो लिंगत होते हैं ये शिव भगवान, जो शिव भगवान है उस उनकी पूजा करते हैं, उनके फॉलोअर्स होते हैं ये, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास क्या कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन अरुणाचल प्रदेश का जिला से पर्यटन हॉटस्पॉट है। तो अरुणाचल प्रदेश का एक जिला है जो हमारे पास क्या है, टूरिज्म प्लेस है, टूरिज्म प्लेस है, तो वो कौन सा है, तवांग, ठीक है जी। तवांग जो जगह है एक टूरिस्ट प्लेस है, कहाँ का, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है जी। अरुणाचल प्रदेश जो है, जो प्रदेश है वहाँ का एक टूरिस्ट प्लेस। और जो ये बाकी है हमारे पास अलीपुरद्वार, जलपाईगुड़ी और जो हमारे पास कालिम्पोंग, ये सारे के सारे जो टूरिस्ट प्लेस हैं, ये सारे के सारे जो टूरिस्ट प्लेस है ये कहाँ पे है, तो हमारे पश्चिम बंगाल है वहाँ पे, वेस्ट बंगाल में है ये सारे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि जो हमारे पास संसदों द्वारा गांव को गोद लेने के संबंध में एक योजना चलाई गई थी और उस योजना का नाम क्या था, S A G G Y launch की गई थी। तो इसमें जो ए है उसका क्या नाम है, ए का मतलब है हमारे पास आदर्श, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या थी, आदर्श, अ, संसद, इसके, अ, सांसद आदर्श ग्रामीण योजना। और इस योजना को लॉन्च किया गया था 11 अक्टूबर 2014, ठीक है, कि इसमें एक सांसद क्या करेगा, किसी गांव को क्या करेगा, गोद लेगा और उसमें इम्प्रूवमेंट करेगा और उसको खर्चने के लिए 1 करोड़ रुपया, ठीक है, 1 करोड़ रुपया दिया जाएगा कि वो उस गांव को क्या करेगा, डेवलप करेगा, ठीक है जी। और ये जो, आ, उस टाइम जो ये, आ, योजना स्टार्ट की गई थी तो किसके द्वारा लॉन्च की थी, जयप्रकाश नारायण के द्वारा। किसके द्वारा स्टार्ट की गई, जयप्रकाश प्रकाश नारायण के द्वारा। जयप्रकाश नारायण जो थे उनके द्वारा इस योजना को लॉन्च किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास वेबर पर सेकंड जो यूनिट होते हैं वो किसके होते हैं, तो वोल्ट के होते हैं, ठीक है जी। जो हमारे पास वोल्ट होता है उसका फॉर्मूला होता है हमारे पास work upon charge, work upon में चार्ज। तो work होता है हमारे पास जूल, जूल सेकेंड ओवर में चार्ज, ठीक है। तो हमारे पास जो हमारे पास वेबर, ठीक है, वेबर पर सेकेंड वेबर पर सेकेंड किसके इक्वल होते हैं, वोल्ट के इक्वल होते हैं। क्लियर है, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। और जो हमारे पास एम्पेयर होते हैं ये किसके यूनिट होते हैं, ये होते हैं करंट के। क्लियर है, SI unit होते हैं। जो कूलम होते हैं ये किसके यूनिट होते हैं, चार्ज के। और जो ओम्स होते हैं ये होते हैं रेजिस्टेंस के, रेजिस्टेंस मतलब प्रतिरोधक, ठीक है जी, इंपॉर्टेंट है ये सारे मैंने आपको यूनिट बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास बस्तर के क्षेत्र में त्यौहार, त्यौहार होता है जिसका नाम पूछा गया है, कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, तो मडाई। जो मडाई त्यौहार है जो स्थानीय लोगों की पूजा के साथ मनाया जाता है, जो देवी, देवी जो केस, केसरपाल और केसरपालनी देवी के रूप में आ, तो के लिए मनाया जाता है। तो बस्तर जो जिला है, जो बस्तर जो क्षेत्र है, वहाँ पे इस मा, आ, माता की पूजा करने के लिए जो स्थानीय लोग हैं वो पूजा आ, मतलब एक त्यौहार सेलिब्रेट करते हैं। तो उस त्यौहार का नाम क्या है, मडाई, ठीक है। जो मडाई है वो सेलिब्रेट किया जाता है। जो हमारे पास ये जो मडाई जो फेस्टिवल है ये कौन-कौन से आ, जो आ, समुदाय है सेलिब्रेट करते हैं। और ये जो मेडाई है ये केस जो हमारे पास काकरे, काकरे जो जिला है, ठीक है जी, जो काकरे जिला है, तो काकरे जिला है, जिला के जो समुदाय, काकरे जिले के जो समुदाय है, शर्मा, शर्मा और शर्मा और कुन्नौरो, ये दोनों समुदाय जो है वो बस्तर जो बस्तर समुदाय है, बस्तर की जनजाति है, जो छत्तीसगढ़, कहाँ पे बस्तर कहाँ पे है, छत्तीसगढ़ में है। ठीक है, छत्तीसगढ़ में ये जो समुदाय है कौन कौन सा, चरमा और कोनो, ये फेस्टिवल, ये जो त्यौहार है उनके द्वारा मनाया जाता है। जो हमारे पास फूल देई है ये उत्तराखंड में सेलिब्रेट किया जाता है। ये एक फूलों का, आ, फूलों का उत्सव है, फसल उत्सव के रूप में मनाया जाता है। फूल देही जो फसल उत्सव है उसके रूप में मनाया जाता है कि जब फसल आती है तब उसके रूप में जो मनाया जाता है उसे क्या कहा जाता है, फूल देही कहा जाता है। और ये कहाँ पे मनाया जाता है, उत्तराखंड में मनाया जाता है। जो हमारे पास हरला, हरे रंग, हरे रंग का दिन, और इसे क्या कहा जाता है, हरे रंग का दिन कहा जाता है, हरे रंग का दिन, हरे रंग का दिन कहा जाता है। और ये जो सब, सब जो हमारे पास सरवन, जो हमारे पास के महीने के महीने में जो सर्व हमारे पास सावन महीना होता है उसमें भगवान शिव और पार्वती की पूजा की जाती है, जो और पार्वती माता है उनकी पूजा की जाती है। और जो हमारे पास ये होता है खत, खतुआ, जो खतुआ हमारे पास जो फेस्टिवल है ये कहाँ पे मनाया जाता है, ये भी उत्तराखंड कहाँ पे? उत्तराखंड में। जो देहाती कृषि कुमाऊं साम्राज्य का विशेष अधिकार है, जो हमारे पास देहाती कृषि की जाती है कहाँ पे? कुमाऊं जो हमारे पास रीजन है, जो कुमाऊं हमारे पास समाज है, उसका विशेष त्यौहार है ये, और ये कहाँ पे मनाया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास मिनिस्ट्री के द्वारा nodal ministry for the implementation of, ये जो है हमारे पास स्वामी, स्वामी, हमारे पास स्वामित्व जो स्कीम है वो लॉन्च की गई थी, तो वो किसके द्वारा की गई? जो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है उसके द्वारा ये जो है स्कीम लॉन्च की गई। इसकी फुल फॉर्म क्या थी? तो ये हमारे पास हुआ है इसकी फुल फॉर्म, यहाँ इसकी जो फुल फॉर्म थी वो थी हमारे पास survey, survey of village, survey of village आबादी, आबादी and mapping, mapping with, mapping with improvised, improvised technology, improvised technology in village, improvised technology village, ठीक है जी। और इस ये जो है ये सेंटर सेक्टर स्कीम है, सेंटर के द्वारा इसको इम्प्लीमेंट किया गया है। सेंटर सेक्टर है मतलब सारा का सारा जो पैसा है वो कौन लगाएगा? सेंटर लगाएगा। और इस स्कीम को, इस स्कीम को कब लॉन्च किया गया था? चौबीस अप्रैल, चौबीस अप्रैल दो हज़ार बीस को। ये स्कीम चौबीस अप्रैल दो हज़ार बीस को लॉन्च की गई थी। और किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च की गई थी? जो पंचायती राज मंत्रालय है उनके द्वारा लॉन्च की गई थी। और इसकी मैंने आपको फुल फॉर्म बता दी, सर्वे ऑफ विलेज आबादी and the mapping with the improvised technology in a village, की जो हमारे पास टेक्नोलॉजी है वो हर गांव में पहुंचानी है कि हर बंदे को क्या मिले, फैसिलिटी मिले। जो हमारे पास, आ, जो पंचायती राज, जो हमारे पास एक पंचायत का ऑफिस होता है उसमें क्या हो, हर कनेक्टिविटी हो और हर बंदे को इजीली हर स्कीम के बारे में, हर स्कीम का फ़ायदा मिले, तो उसके लिए ये स्कीम, अ, यूज़ की गई, लॉन्च की गई। नेक्स्ट हमारे पास कि जो नहर प्रणाली द्वारा सिंचाई और अन्य उद्देश्यों के लिए पानी की आपूर्ति के माध्यम से सेवा प्रदान करने वाले क्षेत्र क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है कमांड एरिया, कहा जाता है उसे कमांड एरिया, ठीक है। जो भी हमारे पास नहर के द्वारा सिंचाई की जाती है या अन्य उद्देश्य के लिए पानी की आपूर्ति की जाती है, सेवा को प्रदान करने के क्षेत्र को क्या कहा जाता है? कमांड क्षेत्र कहा जाता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज जो मुख्यमंत्री बागायत विकास मिशन, बागवानी विकास मिशन योजना जनवरी 2021 में निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शुरू की गई थी? तो किस राज्य के द्वारा ये शुरू की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है गुजरात। कि गुजरात जो स्टेट है उसके द्वारा बागवानी, बागवानी विकास मिशन स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अशोक के शासनकाल की प्रमुख घटनाओं में से एक 250 ईसा पूर्व में राजधानी पाटलिपुत्र में बौद्ध जो परिषद का आयोजन था, ठीक है, तो ये जो बौद्ध परिषद का आयोजन किया गया था ये कौन सी बौद्ध परिषद था? थर्ड जो हमारे पास काउंसिल करवाई गई थी पाटलिपुत्र में, तीसरी जो थी ये यहाँ पे इसकी परिषद करवाई गई थी, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा? थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, जो हुई थी हमारे पास किसके लिए की गई थी? अशोक के शासनकाल में ये हुई थी। और जो इसके बारे में जो कलिंग युद्ध हुआ, जो ये जो हमारे पास कलिंग युद्ध हुआ था, कलिंग जो युद्ध हुआ था, या जो वॉर हुई थी, ये हुई थी 261 में हुई थी, हुई थी दो, ठीक है। इसी के बाद जो अशोक था उन्होंने इतना खून खराबा देख लिया था, उसके बाद उन्होंने हथियार छोड़ दिए थे और बौद्ध धर्म को उन्होंने अपना लिया था। जो कुल, जो कलिंग युद्ध हुआ था उसका जो अभिलेख जो हमें उसके बारे में जो विवरण मिलता है तो किस शिलालेख में लिखा गया है? तो जो इसका थर्टीन्थ जो शिलालेख है जो राजा अशोक के द्वारा शिलालेख में लिखा गया था, जहाँ से हमें इसके बारे में पता चलता है। जो राजा अशोक थे वो किसके पुत्र थे? तो बिंदुसार के। किसके पुत्र थे? तो अशोक के जो पिताजी थे उनका नाम क्या था? बिंदुसार था। और जो हमारे पास बिंदुसार के जो पिता थे वो कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूचियां संघ और राज्य की शक्तियों का अनुकालीन करती है? वे संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के बारे में बताता है। तो जो हमारे पास सूचियां हैं वो कौन से हैं? वो हमारे पास सातवीं जो शेड्यूल है, ठीक है, सातवीं जो अनुसूची है उसमें रखा गया है, ठीक है। तो ये जो हमारे पास सूचियां हैं तो सातवीं सूची में क्या बताता है कि हमारे पास जो तीन प्रकार की लिस्टें होती हैं। पहली होती है यूनियन लिस्ट, कौन सी होती है? यूनियन लिस्ट। इसका मतलब होता है कि यूनियन उस पर लॉ बनाएगा, ठीक है। जितने भी कानून है वो किसके द्वारा बनाए जाएंगे? तो सेंटर के द्वारा बनाए जाएंगे कि सेंटर इस पर क्या करेगा? कानून बनाएगा। जैसे हमारे पास रेलवे डिपार्टमेंट है, ठीक है जी, जो रेलवे डिपार्टमेंट है वो किसके अंडर आता है? सेंटर के अंडर आता है, तो सेंटर इस पर रूल बनाएगा। और जैसे हमारे पास डिफेंस है, ठीक है, जो डिफेंस है, जो आर्मी है, वो भी किसके अंडर आती है? सेंटर के अंडर आती है। तो जितने भी कानून है डिफेंस पे वो भी कौन बनाएगा? सेंटर बनाएगा।
दूसरी हमारे पास जो इस इस लिस्ट में, यूनियन लिस्ट में जो हमारे पास सब्जेक्ट आते हैं कि कितनी सूचियों पे वो आ, कानून बना सकता है, तो 97 पे, स्टार्टिंग में 97 थी, अब 97 सूचियाँ थी और अब जो टोटल है 100 है। कितनी है? 100 सब्जेक्ट जो है उस पर वो रूल बना सकता है। अब स्टार्टिंग में कितनी थी? 97। दूसरी आती है हमारे पास स्टेट लिस्ट। स्टेट लिस्ट वो लिस्ट होती है जहाँ पे जो राज्य सूची होती है स्टेट लिस्ट, तो उसमें स्टेट रूल बना सकते हैं। और स्टार्टिंग में जो था इसमें जो रूल बनाने के लिए जो सूचियाँ थी वो 61 थी और अब बढ़कर कितनी हो गई है? 66। और जैसे इसमें जैसे हेल्थ डिपार्टमेंट, ठीक है जी, जो हेल्थ डिपार्टमेंट है वो किसके अंडर आता है? स्टेट लिस्ट के अंडर आता है कि जो हेल्थ पे जो रूल बनाएगा वो कौन बनाएगा? स्टेट बनाएगी, ठीक है। और जो इसमें जो हमारे पास पहले एजुकेशन जो है, जो एजुकेशन है, जो शिक्षा है वो भी स्टेट लिस्ट में आती थी, बट जो हमारे पास एक संशोधन किया गया था उसको वहाँ से निकाल कर कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया गया था, ठीक है। तो आपने मुझे बताना है कि एजुकेशन को कब आ, स्टेट लिस्ट से निकाल कर कंकरेंट लिस्ट में डाला। इसके बाद जो हमारे पास आती है समवर्ती, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं कंकरेंट, ठीक है जी, कंकरेंट सूची, ठीक है, लिस्ट। इसमें जो हमारे पास आइटम्स कितने सब्जेक्ट पे रूल बना सकते हैं तो 52 सब्जेक्ट आते हैं, ठीक है। तो कंकरेंट का मतलब ये होता है कि इस पे सेंटर भी लॉ बना सकता है और स्टेट भी लॉ बना सकता है, बट इसमें ये होता है कि जिसने पहले बना दिया, कि जिसने पहले लॉ बना दिया वो लॉ क्या हो जाएगा, इम्प्लीमेंट हो जाएगा। अब जैसे हमारे पास नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 2020 आई है, जो नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 2020 आई है, तो पहले जो एजुकेशन थी वो किस में आती थी, स्टेट लिस्ट में आती थी, मतलब स्टेट को लॉ बनाना था। अब इसको निकाल कर कहाँ डाल दिया, कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया, मतलब कोई भी लॉ बना सकता है, और जिसने पहले लॉ बना दिया उसका लॉ क्या हो जाएगा, इम्प्लीमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहा गया है। कहा गया है कि हमारे पास जो एक स्कीम है, जो स्कीम चलाई गई थी जिसका नाम था सब निधि, तो ये जो स्कीम थी, ये जो स्ट्रीट वेंडर होते हैं, ठीक है, जो आत्मनिर्भर निधि के तहत पीएम मोदी के द्वारा लॉन्च की गई थी, तो ये जो स्कीम है आत्मनिर्भर निधि की स्कीम है, तो ये जो है हमारे पास ये कब स्टार्ट की गई थी, 2000, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हेडक्वार्टर है किसका, जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है वो कहाँ पे है, तो वो कहाँ पे है, मलेशिया, ठीक है। तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि मलेशिया की राजधानी क्या है, कि जो इसकी कैपिटल है वो क्या है, इसकी कैपिटल क्या है मलेशिया की, और इसके जो प्राइम मिनिस्टर है उनका क्या नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास क्या कहा गया है कि जो हमारे पास हेनरी मोनीज को जनवरी 2021 में निम्नलिखित में से किस तकनीकी दिग्गज के पहले प्रमुख अनुपालन अधिकारियों के रूप में नियुक्त किया गया, तो उनको किसका हमारे पास जो चीफ कंप्लेशन ऑफिसर के रूप में उनको नॉमिनेट किया गया, अपॉइंट किया गया है, तो वो फेसबुक, जो फेसबुक इन जो है उसके उनको बनाया गया है। क्या किया गया है, first ever chief compliance officer बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि all non zero vectors are called. Non zero vectors क्या होते हैं, प्रॉपर वेक्टर, उन्हें क्या कहा जाता है, प्रॉपर वेक्टर कहा जाता है। ठीक है जी। अब वेक्टर क्या होते हैं, वेक्टर ऐसी चीज़ होती है जिसका मैग्नीट्यूड भी होता है, मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। मतलब ऐसी चीज़ जिसका क्या हो मैग्नीट्यूड, मतलब वेक्टर क्या होता है उसको ऐसे लिखते हैं, A vector is equal to magnitude of A into a unit cap. ये जो होता है ये डायरेक्शन को बताता है, ये मैग्नीट्यूड। फॉर एग्जांपल मुझे जाना है 10 किलोमीटर, कहाँ पे, नॉर्थ, 10 किलोमीटर नॉर्थ। अगर मैं बोलूँ 10 किलोमीटर जाना है तो वो किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है, तो वो वेक्टर नहीं हुआ। अगर मैंने उसके साथ डायरेक्शन लगा दी तो वो क्या हो गया, वेक्टर हो गया। अगर मैं बोलूँ 10 किलोमीटर ही जाना है, that is the scalar, क्योंकि वो एक नंबर है, कोई नंबर जो होगा वो स्केलर होगा। ठीक है, अगर मैंने उसके साथ डायरेक्शन लगा दी तो that is a vector. Next question देखते हैं। कहा गया है कि जो मेडिसिन में is the device such as a small metal plate और the needle that carries electricity from and the instrument to the patient for और द ट्रीटमेंट और अ सर्जरी। कि हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं कि जो हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी, अ, भेजी जाती है नीडल के थ्रू इंस्ट्रूमेंट में और पेशेंट की ट्रीटमेंट की जाती है और सर्जरी की जाती है, तो वो वो होता क्या है, उसको क्या कहा जाता है, वो एक प्रकार का इलेक्ट्रोड्स होता है, वो इलेक्ट्रोड्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है जी, इस क्वेश्चन को पढ़िए, तब तक मैं पानी भी लेता हूँ थोड़ा। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, आप एक बार क्वेश्चन को रीड कीजिए, फिर उसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि हमारे पास जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 पास किया गया, उसमें दोबारा से उसको क्या किया गया है, जो अधिवेशन निस जो हमारे पास उसको क्या किया गया है, रिपील किया गया फॉलोइंग इंडियन फॉरेस्ट एक्ट।
जो हमारे पास एक भारतीय वन अधिनियम 1927 निम्नलिखित में से किस भारतीय वन अधिनियम में निरस्त करने के बाद अधिनियम अधिनियत किया गया? तो जो 1927 का फॉरेस्ट एक्ट था उसको जो चेंज कर दिया, वो उस, उसने किसको चेंज करा? जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट जो 1878 आया था उसको कैंसिल कर दिया और अपना जो नया इंडियन फॉरेस्ट एक्ट आया 1927 वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि हमारे पास निम्नलिखित में से किस तरल पदार्थ की पीएच वैल्यू सबसे अधिक होती है? तो जो हमारे पास मैग्नी मैग्नीशिया जो होता है दूध का, मैग्नीशिया जो होता है दूध में उसकी जो पीएच वैल्यू होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। अगर पीएच वैल्यू, ये हमारे पास स्केल होती है, अगर पीएच वैल्यू सेवन से पीछे है, अगर लेस देन सेवन है तो ये हमारे पास क्या होते हैं, एसिड। अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है, सॉरी सेवन से बड़ी है तो वो हमारे पास क्या होते हैं, ठीक है जी, इम्पोर्टेंट है। अगर कोई भी चीज़ है उसकी वैल्यू सात से बड़ी है तो वो क्या होंगे, एसिड होंगे। अगर हमारे पास सात से छोटी है और सात से छोटी है तो एसिड होंगे, या सात से बड़ी है तो बेस होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास एक आ, डग जो हमारे पास डगलस फ्रूट फ्रूट द्वारा लिखित किस पुस्तक को बुकर पुरस्कार दिया गया 2022 में? तो किस बुक को बुकर पुरस्कार बना मिला हुआ है? तो वो है सुगी वैन। ठीक है, जो मैन जो बुकर पुरस्कार दिया गया है वो बुक लिखी किसके द्वारा गई है? डगलस जो हमारे पास स्ट्रूट है उनके द्वारा इसको लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि हमारे पास जो बाउंड्रीज होती है, सीमाएं तब होती हैं जब प्लेट आपस में टकराती हैं और एक प्लेट को दूसरे के नीचे धकेल देती हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? कन्वर्जेंट। क्या कहा जाता है? आभासी। ठीक है, आभासरण जो कहा जाता है उसे कंकरेंट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा एक डाटा रिलीज किया जाता है उसका नाम है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। तो जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है वो किसके द्वारा लॉन्च किया जाता है? तो ये ऑप्शन नंबर सेकंड जो इंसिड है, ठीक है, जो हमारे पास कॉर्नेल यूनिवर्सिटी एंड जो हमारे पास बीपो, ठीक है, जो बी आई पी ओ है उसके द्वारा ये जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है वो लॉन्च किया जाता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि 2022 में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत का, इंडिया का रैंक क्या है और पहले पे कौन है, ठीक है, पहले पे कौन कंट्री है, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है।
What do you call the property of an organism of a self regulation and the tendency to maintain a steady state within and the external environment which is liable to change? तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है होमोस्टेसिस। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड जो है that is the right answer. Next question देखते हैं कि जो हमारे पास अशोक के अभिलेखों के अनुसार अशोक ने राजा बनने के कितने वर्ष बाद कलिंग का युद्ध किया था? तो कितने वर्षों के बाद उन्होंने कलिंग का युद्ध लड़ा था? तो आठ वर्षों के बाद। ठीक है जी, और कलिंग का युद्ध मैंने आपको पीछे ही बताया कब हुआ था, टू सिक्सटी वन बीसी। इसके बाद ही इन्होंने क्या किया था, बौद्ध धर्म को अपनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, मोहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ इक्यानवे में जो हमारे पास तवहिंडा भटिंडा पर हमला किया था, वो जो एक रणनीतिक बिंदु था, तो वो किसका रणनीतिक बिंदु था? पृथ्वीराज चौहान। और जो युद्ध हुआ था ये ग्यारह सौ इक्यानवे में, उसको तेहराइन का युद्ध कहा जाता है, कहा जाता है फर्स्ट वॉर ऑफ तेहराइन। ये क्या थी? फर्स्ट, फर्स्ट वॉर थी किसकी? तेहराइन की। जो मोहम्मद, जो हमारे पास ये जो लड़ी गई थी मोहम्मद गोरी और जो पृथ्वीराज चौहान थे उनके बीच में ये युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार धन विधायक को विधान परिषद में पेश नहीं किया जा सकता? तो जो हमारे पास आर्टिकल नंबर है one eight sorry one nine eight, option number second, कि जो हमारे पास जो मनी बिल है उसको कहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जाता है? लेजिस्लेटिव असेंबली में ही इंट्रोड्यूस किया जाता है, लेजिस्लेटिव काउंसिल में उसको इंट्रोड्यूस नहीं किया जाता। ठीक है जी, जो हमारे पास आर्टिकल नंबर ये है थ्री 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 जो है हमारे पास आर्टिकल थ्री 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 जो है, ये क्या बोलता है कि जो एंग्लो इंडियन नॉमिनेट किए जाते हैं, कि जो एंग्लो इंडियन नॉमिनेट किए जाते हैं, एक एंग्लो इंडियन नॉमिनेट किया जाता है कहाँ पे, जो हमारे पास लेजिस्लेटिव असेंबली होती है, तो वो किस आर्टिकल के थ्रू नॉमिनेट किया जाता है, वो होता है आर्टिकल नंबर थ्री थ्री। और जो आर्टिकल वन एट नाइन होता है इसमें क्या कहा जाता है, इसमें वोटिंग करवाई जाती है। इसमें क्या होता है, वोटिंग होती है हाउसेस, क्या वोटिंग ऑफ हाउसेस के जो हमारे पास साधन होते हैं उसमें वोटिंग, और जो हमारे पास empower power of houses act act notwithstanding to vacancy and the quorum. ठीक है, जो वैकेंसी और कोरम के बारे में जो हमें बताता है वो आर्टिकल नंबर जो है हमारे पास वन एट नाइन जो है वो हमें बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जो हमारे पास कहा गया है निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक में दो प्रति दो स्पर्धाओं मिश्रित और जो हमारे पास युगल और महिला युगल के लिए क्वालिफाई करने वाला वाला पहला भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी था, तो उनका क्या नाम था? उनका नाम था ज्वाला गुट्टा। ठीक है जी, ज्वाला, ऑप्शन नंबर थर्ड जो है that is the right. Next question देखते हैं कि जो हमारे पास पंचे राज्य में पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला एक पारंपरिक सारंग है, तो वो किस राज्य में पहना जाता है, कहाँ पे पहना जाता है? ट्रेडिशनल हमारे पास है, तो वो कहाँ पे है? वो है कर्नाटक। नंबर थर्ड जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर कलाकारों को अपने शिल्प का प्रदर्शन करने का अवसर देने के लिए जनवरी 2021 में जो हमारे पास street theatre and the performance art fellowship scheme launch की गई थी, योजना शुरू की गई थी, तो वो किसके द्वारा की गई, क्या कहाँ पे स्टार्ट की गई थी? और वो की गई थी दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी बुक दलाई लामा द्वारा लिखी गई थी फरवरी 2021 में और उनके द्वारा लॉन्च भी की गई थी, उस बुक का नाम क्या था? और लिटिल बुक ऑफ एनकरेजमेंट, प्रोत्साहन की छोटी किताब, जो बुक लिखी किसके द्वारा गई थी? जो हमारे दलाई लामा जी हैं, या बौद्ध धर्म के जो गुरु हैं, तो वो कहाँ पे रहते हैं? मैक्लोडगंज में रहते हैं, हिमाचल प्रदेश धर्मशाला में रहते हैं। इनका जो हेडक्वार्टर है वो जहाँ पे ये रहते हैं वो कहाँ रहते हैं? धर्मशाला मैक्लोडगंज में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन विकास को नियंत्रित करता है और विशेष रूप से तनों से तनों में कोशिका वृद्धि को उत्तेजित कर, करते हैं, उसका नाम क्या है? जबरीन, क्या नाम है? जबरीलिन। जबरीलिन जो है वो इसका सही आंसर ऑप्शन फर्स्ट जो है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जब एक नदी पहाड़ से निकलती है और सभी दिशाओं में बहती, तो अपवाह पैटर्न को किस रूम में जाना जाता है, उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है रेडियल। कि अगर कोई भी नदी है जो पहाड़ से निकलती है और डिफरेंट डिफरेंट, अ, डायरेक्शन में जाती है तो उसको क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है रेडियल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जी ट्वेंटी जो हमारे पास लीडर समिट 2022 held in the virtually on, uh, virtually on sorry जो हमारे पास दो हज़ार, uh, जो हमारे पास 2022 की होगी, तो वो 2022 की जो वर्चुअली नहीं हुई है, ये 2021 का क्वेश्चन था, ठीक है। तो दो, 2022 की जो हमारे पास जी ट्वेंटी लीडर्स की जो समिट हुई है वो कहाँ पे होगी? उ-, जो हमारे पास इंडोनेशिया है वहाँ। ऑप्शन नंबर 4 जो है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल अंगूर में नहीं पाया जाता है? जो हमारे पास एसिड होता है वो अंगूर में नहीं।
ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है that is the right answer. बाकी सारे के सारे जो आ, हमारे पास आ, अम्ल होते हैं वो कहाँ होते हैं, केव्स में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत और ओमान के बीच में बारहवां नौसैनिक अभ्यास जिसका नाम क्या है, आ, नीसम अल बिहार, अभर बहार जो है हमारे पास एक एक्सरसाइज होती है और वो एक्सरसाइज किसके और किसके बीच में होती है, ओमान और इंडिया के बीच में होती है। तो जो ट्वेल्थ नेवल एक्सरसाइज, ये एक नेवी की एक्सरसाइज है, तो वो कहाँ पे की गई, तो वो कहाँ पे की गई, गोवा में। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि गुजरात में जो माधवपुर मेला किसकी याद में मनाया जाता है, तो में मनाया जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, भगवान श्री कृष्ण और रुक्मणी की याद में जो मेला लगाया जाता है वो माधवपुर मेला है और वो कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, गुजरात। ठीक है, इम्पोर्टेंट है कि माधवपुर मेला किसकी याद में मनाया जाता है, तो लॉर्ड कृष्ण की याद में मनाया जाता है और कहाँ पे मनाया जाता है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित में से किस वॉइसरॉय ने 1943 में बंगाल में अकाल अकाल को सेना को भूख भूख से मन मर रहे ग्रामीण बंगालियों को राहत सामग्री वितरण करने के आदेश देकर किया था। ठीक है जी, तो वहाँ पे 1943 में अकाल पड़ा था बंगाल में, तो उसने आर्मी को जो आर्मी को बोला था कि आप क्या कीजिए, डिस्ट्रीब्यूट कीजिए, ठीक है, जो खाना है, जो भूखे लोग हैं उनको खाना दीजिए। तो उनका नाम क्या था, लिन लिथिगो। ठीक है, लॉर्ड लिन लिथिगो थे, इन्हीं के द्वारा क्या लगा लेके आए थे, ये अगस्त ऑफर लेके आए थे, अगस्त ऑफर। ठीक है, तो अगस्त ऑफर कौन लेके आया था, तो अगस्त ऑफर जो लेके आए थे 1940 में, वो भी कौन थे, लिन लिथी। ठीक है, या पूछा जाए कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई थी तब भारत के वॉइस रॉय कौन थे, तो तब भी कौन थे, लिन लिथिगो। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय जल जय मार्ग जो है बना, जो N H N H four forty four है, बनाने के लिए कितने राष्ट्रीय जय मार्गों को मिला दिया गया है, तो जो नेशनल हाईवे 44 है तो उसमें कितने जो हमारे पास हाईवे थे उनको मर्ज कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर थर्ड सात, सेवन जो है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी एकेडमी ग्वालियर में तानसेन संगीत समारोह आयोजित किया गया? एकेडमी थी वहाँ पे तानसेन संगीत समारोह ग्वालियर में आयोजित किया गया। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन है उस्ताद अल्लू अल्लुद्दीन अल्लुद्दीन खान काला काला एव, तान कला एवं संगीत एकेडमी के द्वारा ये परफॉर्म किया गया तानसेन। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करेंगे और जो हमारा UC LIVE चैनल है उसको सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपके जो आने वाले पेपर है उसमें आप अपनी तैयारी को हमारे साथ जुड़कर कंटिन्यू करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कीट मछली को नियंत्रण करने के लिए निम्नलिखित में से को में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका है कीटनाशक। कि जो हमारे पास जैसे मछली को पकड़ने या मछली के पालन करने के लिए जहाँ पे पी पी लग जाए, ठीक है जी, आप जैसे यहाँ पे लिखा हुआ पीसी साइट, ठीक है, अगर पी लग जाए तो उसको बोलते हैं पीरीकल्चर। पीरीकल्चर जो रिलेटेड होता है वो किसके साथ होता है? मछलियों के साथ होता है। ऑप्शन नंबर जो फोर है that is the next question देखते हैं। झांसी की रानी का मकबरा मकबरा निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? तो जो रानी झांसी थी उनका जो मकबरा बनवाया गया था वो कहाँ पे है? ग्वालियर में है। ठीक है जी, जो झांसी से जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति स्टार्ट की गई थी वो किसके द्वारा की गई थी? रानी लक्ष्मीबाई के द्वारा ही की गई थी। और इनकी जो हेल्प करी थी वो किसने करी थी? जो तांत्या टोपे थे। ठीक है जी, जो तांत्या तांत्या जो टोपे थे उनके द्वारा इनकी सहायता की गई। ठीक है जी, इम्पोर्टेंट है। तो आज की, आज का जो लेक्चर है हम यहीं पे समाप्त करते हैं। तो उम्मीद करूंगा कि आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करेंगे और आपके आने वाले जो एग्ज़ाम है उसमें ये वीडियो आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचाए और आपकी सिलेक्शन अच्छी जगह हो जाए। ठीक है जी, धन्यवाद।